जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने favourite channel CS Technical पे। तो दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय स्कूल में क्लास फर्स्ट में जब आप Online Registration करेंगे तो उस टाइम पर आपको आपकी कैटेगरी का पता होना चाहिए। यानी आप जिस भी डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, तो आपको registration से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपने अपने बच्चे के एडमिशन के लिए कौन सी कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। कैटेगरी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि कैटेगरी जो है सभी को सेलेक्ट करना है, चाहे आ, सरकारी जॉब वाले हों, चाहे प्राइवेट जॉब कर प्राइवेट जॉब वाले हों, चाहे बिजनेसमैन हो, सभी को कैटेगरी तो सेलेक्ट करना है, ये सभी के लिए कंपलसरी है। तो registration से पहले आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सी कैटेगरी में अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे, आपका बच्चा कौन सी कैटेगरी के लिए एलिजिबल है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने CS Technical को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन को लेकर के latest Update मिलेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर आपको डेली लाइव सेशन मिलेगा रात को 9 से 10 बजे के बीच में, जिसमें कि आप अपने सारे सवालों के सच जवाब मेरे से पूछ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। तो सबसे पहले बात करेंगे कैटेगरी वन की। देखिए, कैटेगरी वन की बात करेंगे तो कैटेगरी वन में जो है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ आते हैं, वो आते हैं जितने भी मतलब ट्रांसफरेबल जॉब वाले हैं, नॉन ट्रांसफरेबल जॉब वाले हैं, साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन जो भी kvs के एम्प्लॉयज़ हैं, चाहे वो रिटायर्ड हो चाहे सर्विस में हो, और साथ ही साथ जितने भी डिफेंस के सर्विस में हैं और साथ ही साथ जो एक्स सर्विस मैन है वो सभी कैटेगरी वन में आएंगे। इसके साथ साथ एक और बात बता दूं आपको कि अभी कैटेगरी वन में और कौन-कौन आ सकते हैं, तो लाइक जितने भी सेंट्रल के अंडर में फोर्सेस आती हैं वो सभी कैटेगरी वन में आएंगे। जैसे आर्मी हो गया, एयरफोर्स हो गया, नेवी हो गया, या इसके अलावा ऑल जितनी पैरामिलिट्री फोर्सेस है जैसे B S F, I T B P, C I S F, C B A P F, C R P F, N S G, S S B, Assam Rifles और जो एन डी आर एफ, ये भी जो है कैटेगरी वन में ही आएंगे। इसके अलावा और कोई अगर फोर्स छूट गया हो तो वो भी जो है कैटेगरी वन में ही आएंगे। कुल मिला के ये है कि जितने भी फोर्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं वो सभी क्या है, कैटेगरी वन में आते हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ ये भी बता दूं कि अगर आप कैटेगरी वन से अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई करें तो आपको सर्विस सर्टिफिकेट देना होता है एडमिशन के टाइम पर। ठीक है, अब बात करेंगे हम कैटेगरी टू की। कैटेगरी टू में कौन-कौन आता है, तो देखिए कैटेगरी टू में ना जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑटोनॉमस बॉडीज़ हैं और पीएसयू है और आईएचएल वाले हैं, उनके सभी एम्प्लॉयज़ जो है कैटेगरी टू में आते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये state bank, state bank of India के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं वो कैटेगरी टू में आते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे हम कैटेगरी थ्री। कैटेगरी थ्री में क्या होता है कि जितने भी स्टेट के अंडर में जो भी एम्प्लॉयज़ आते हैं वो कैटेगरी थ्री में आते हैं। एग्जाम्पल के लिए पुलिस हो गई और टीचर्स हो गए, ये सभी कैटेगरी थ्री के अंडर में आते हैं। ठीक है, इसके बाद और बात करें हम कैटेगरी फोर की, तो कैटेगरी फोर में देखिए कौन-कौन आते हैं, जो भी स्टेट के अंडर में autonomous bodies, PSU, आईएचएल आते हैं, जो भी इनके एम्प्लॉयज़ होंगे ना वो कैटेगरी फोर में आते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए वैसे ही हो गया, मतलब कोई स्टेट का अगर बैंक है तो उसके एम्प्लॉयज़ है कैटेगरी फोर में आएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं हम कैटेगरी फाइव की। देखिए कैटेगरी फाइव में कौन कौन आएगा, जो भी पेरेंट्स बिजनेस बिजनेसमैन हैं, चाहे प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, चाहे मजदूरी वर्क कर मजदूरी वर्क से हैं, चाहे रिक्शा चालक हैं, चाहे मतलब कुछ भी नहीं भी करते हैं, मतलब कुल मिला के है कि नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, तो आप जो है कैटेगरी फाइव में आएंगे। देखिए दोस्तों, बहुत सारे पेरेंट्स जो मतलब कैटेगरी फाइव में आते हैं ना, वो क्या सोचते हैं कि मतलब अगर हम गलत मतलब अगर हम कैटेगरी फोर थ्री टू में मतलब सर्विस कैटेगरी में अप्लाई करते हैं तो उनके बच्चे का नाम आ जाएगा और बाद में हम मतलब स्कूल में बोल दें गलती से हो गया, प्लीज़ बच्चे का एडमिशन एक्सेप्ट कर लीजिए, तो ये एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। आप जिस कैटेगरी में आते हैं आपको वही सेलेक्ट करना है। अगर आपने गलत कैटेगरी का चयन किया और उस कैटेगरी और कोटे से बच्चे का एडमिशन लिस्ट में नाम आ गया तो आपको वो डॉक्यूमेंट दिखाना होगा। अगर आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो आपके बच्चे का एडमिशन जो है कैंसिल हो जाएगा। तो आप सभी पेरेंट्स ने ऐसी गलती नहीं करनी है। मैं ये कैटेगरी एक से लेकर के पाँच तक सभी पेरेंट्स को बताना चाहता हूँ कि जो जिस कैटेगरी में आता है उसी कैटेगरी को सेलेक्ट करें। देखिए बहुत सारे केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कैटेगरी एक से छः तक भी होता है। आ, जो सिविल और डिफेंस का केवी होता है उसमें तो कैटेगरी पाँच होते हैं, जिसका मैंने अभी सीक्वेंस बता दिया आपको, कैटेगरी वन से लेकर पाँच तक में कौन कौन आएंगे। और बहुत सारे आईएचएल और प्रोजेक्ट के जो केवी हैं उसमें एक से लेकर के छः तक मतलब सेक्ट कैटेगरीज होती हैं। देखिए जो Kendriya Vidyalaya school आईएचएल और प्रोजेक्ट की लैंड पे बना हुआ है ना, तो उसमें क्या होगा कि उस आईएचएल या प्रोजेक्ट के जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनके बच्चे या उनके ग्रैंड चिल्ड्रन जो है कैटेगरी वन में आएंगे। ठीक है, स्पेशली मैं आपको दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि उस आईएचएल या प्रोजेक्ट के सभी के नहीं, सिर्फ उसी आईएचएल या प्रोजेक्ट के केवी के जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनके बच्चे या ग्रैंड चिल्ड्रन होंगे तो उनके जो बच्चे होंगे वो कैटेगरी वन में आएंगे। एग्जाम्पल के लिए ओएनजीसी देहरादून को ले लेते हैं, तो ओएनजीसी देहरादून के जो एम्प्लॉय होंगे या एक्स एम्प्लॉय होंगे तो उनके जो बच्चे या ग्रैंड जो चिल्ड्रन होंगे ना वो कैटेगरी वन में आएंगे। उसके बाद जो मैंने अभी आपको एक से पाँच तक का सीक्वेंस बताया था वो यहाँ पर दो से छः में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि जो वहाँ पे कैटेगरी वन था वो यहाँ पे कैटेगरी टू हो जाएगा। इस तरह से कैटेगरी टू वाला थ्री फोर फाइव सिक्स तक चले जाएंगे। कुल मिला के जो प्राइवेट सेक्टर वाले होंगे वो कैटेगरी सिक्स में चले जाएंगे। और इसके साथ साथ एक और बात बताता हूँ कि बहुत सारे पेरेंट्स पूछ रहे थे कि संविदा वाले यानी जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे जो टीचर्स होते हैं वो कौन सी कैटेगरी में आएंगे। तो मैं आपको बता दूं जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेस के जो पेरेंट्स हैं ना वो भी जो है सिविल मतलब कैटेगरी फाइव सॉरी कैटेगरी फाइव और सिक्स में ही आएंगे। मतलब कैटेगरी फाइव हो जाएगा सिविल और डिफेंस वाले में और आईएचएल और प्रोजेक्ट वाले में कैटेगरी सिक्स हो जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखना है क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स पूछ रहे हैं कि हम कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे हैं तो हम कौन से वाले में आएंगे, यानी संविदा वाले टीचर्स कौन से कैटेगरी में आएंगे, तो वो सब भी जो है जनरल कैटेगरी से अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे। दोस्तों और नई नई जानकारी के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार update मिलेगा और साथ ही साथ लाइव सेशन भी होता है। और INSTAGRAM पर आप फॉलो कर सकते हैं, INSTAGRAM पर भी आप अपने सवाल जो है वॉइस मैसेजेस के द्वारा पूछ सकते हैं। जो पेरेंट्स मेरे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि जो भी उन्होंने सवाल पूछे उन सबको वॉइस मैसेज के द्वारा मैंने रिप्लाई किए हैं, वो भी जल्द से जल्द वहाँ पे रिप्लाई मिल जाता है, क्योंकि वहाँ पे अभी लिमिटेड ही पेरेंट्स अपने सवाल पूछ पाते हैं, तो ऑन the spot reply कर देता हूँ। कोशिश करता हूँ कि जो यूट्यूब पे भी मतलब पेरेंट्स कमेंट करें उनके भी रिप्लाई करो, लेकिन थोड़ा यहाँ ज़्यादा कमेंट्स होते हैं तो कोशिश करता हूँ जो सेम सवाल है कॉपी पेस्ट करता हूँ, बट फिर भी यहाँ पे टाइम लग जाता है। तो दोस्तों आजकल बस इतना ही। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि जो पेरेंट्स अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराना चाहते हैं उन सबको मेरे चैनल के माध्यम से और मेरी वीडियोज़ के माध्यम से हेल्प मिल सके। तो आजकल बस इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।